मुख्या मंतरी मनोहरलाल ने चंडीगड में छात्रा परिवहन सुरक्षा योजना से संबंदीत किये गए कारेों की स्मिक्षा बैठक की अधिक्षता की बैठक में मुख्या मंतरी ने कहा कि यह महिला स्पेशल बस चात्राओं की सुरक्षा को देखते हुए शुरू की जा रही है उन्होंने बताया कि ऐसी हर बस में पुलिस की महिला कॉंस्टेबल भी तैनात रहेगी ताकि आसमाजिक ततों पर निगरानी रखी जासके उन्होंने कहा कि शुरूआत में चात्राओं को लाने वे ले जाने के लिए उच्छ सिक्षा के कुछ सिक्षन संस्थानों को शामिल किया जाएगा और बाद में इस योजना के अंतरगत अन्य सिक्षन संस्थानों को भी शामिल किया जाएगा मुख्या मंतरी ने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि वे बसों के रूटों को इस प्रकार से तियार करें कि समय और बसों का सद उपयोग किया जा सके उन्होंने कहा कि जहां कड़ी बड़ी बसों की जूरुत नहीं है वहां पर छोटे वहनों का उपयोग करके छात्राओं को सुविधा मुहिया करवाई जाए उन्होंने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि इस योजना के विस्तार के लिए सबी सम्मंदित अधिकारी आपस में ताल मेल रखें और योजना को सफल करने के विचार विमर्ष करें ताकि रज्य की छात्राओं को शिक्षा ग्रहन करने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो बैठक के दुरान प्रिवेहन विभाग और शिक्षा विभाग के वारिष्ट अधिकारियों ने अपने अपने विभागों के समन्द में इसी ओजना से सम्मन्दित कारय प्रगति की जान करी दी जिस पर मुख्या मंतरी ने अधिकारियों को विभिन दिशाल निर्देश दिये